सभी का स्वागत है। बजट को लेकर हर वर्ग ने सरकार को सुझाव दिए। राजस्थान खाद्य पदार्थ व्यापार महासंघ ने सरकार को दिए सुझावों पर मीडिया से परिचर्चा की। संगठन पदाधिकारियों से बात की संवाददाता सुदर्शन सिंह शेखावत ने।
अब बात करते हैं बजट की। बजट को लेकर अलग अलग वर्गों को अलग अलग उम्मीदें हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं राजस्थान खाद्य पदार्थ व्यापार महासंघ के कार्यालय में और वहां पर ये जो तमाम लोग मौजूद हैं, ये सभी कोई मंडी का अध्यक्ष है, कोई तेल मिल का अध्यक्ष है, कोई किराना संघ का अध्यक्ष है, साथ साथ में जो बाबूलाल गुप्ता हैं प्रदेश अध्यक्ष वो भी मौजूद है। अगर हम इनसे जानें कि किस तरह की उम्मीद आप लोग बजट से करते हैं, क्या सुझाव आपने दिए हैं, क्या मांगे?
देखिए, ऐसा है कि कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि जो आने वाला बजट है, हम ये मान के चलते हैं कि बीजेपी की सरकार बनी है और अच्छा से अच्छा बजट आना चाहिए। और इसी बोल करके हमने कुछ मांगे रखी हैं अपने मंडी से संबंधित, जिनमें ऐसा कहा जा सकता है कृषक कल्याण फीस को, कृषक कल्याण फीस को ये बिल्कुल समाप्त करें। दूसरा हमने रखा है कि मंडी के बाहर और मंडी के भीतर एक ही दर से मंडी सेस लगना चाहिए। मंडी सेस एक परसेंट से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए उसको, और जो मोटे अनाज है उस पर सवा दो परसेंट आड़त लगनी चाहिए, ये हमने कहा है। इसके अलावा हमने ये कहा है कि जितनी भी मंडियां हैं और उनमें कहीं किसी में डोम लगना है, किसी में टॉयलेट्स बनने हैं, किसी में कुछ व्यवस्थाएं बननी है, किसी में आप समझिए कि रोडें बननी है, किसी में ड्रेनेज बननी है, ये सब प्लान बना करके और केंद्र राज्य सरकार को करना चाहिए।
सरकार से मेरी मांग ये है कि सरकार द्वारा जो भी मंडियां डेवलप की जा रही हैं और पहले जो की हुई है और आगे जो की जा रही है, उनमें जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनका एक ध्यान रखना चाहिए, जिसमें जनता की, किसानों की सुविधा के लिए और व्यापारियों की सुविधा के लिए बनाई गई है। तो वह ware house, cold storage and अन्य जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनकी सुविधा देनी चाहिए, जिससे व्यापारी वर्ग, किसान वर्ग दोनों ही सही रहे।
सरकार इस तरह के कार्य करे, करों का इस तरह का निर्धारण करे कि हम पड़ोसी राज्यों के मुकाबले टिक सके। अभी हमारे जो उद्योग धंधे हैं लास्ट के तीन साल से सिक्सटी परसेंट कैपेसिटी पे चल रहे हैं, ऐसा क्यों? एक विचारणीय प्रश्न है। नई सरकार है, हम चाहते हैं एक सकारात्मक कदम उठाए, टैक्सों का नवीनीकरण करें और हमारे उद्योग धंधे चले, जिससे नए रोजगार के भी सर्जन हो और हम भी सरकार को आय में एक भागीदार बने।
दो तीन सालों में केंद्र सरकार की पॉलिसी से राजस्थान में सरसों का उत्पादन 30 लाख से टन से बढ़कर 60 लाख टन हो गया है, परंतु इसका पूर्ण लाभ राजस्थान को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे अधिक मंडी टैक्स और कृषि कल्याण होने के कारण पड़ोसी राज्यों में सरसों चली जाती है और यहाँ पे आधे से भी कम का उपभोग कर सकते हैं। तो मेरी सरकार से यही आशा है कि वो इस बार राजस्थान की जो जीवनदायिनी फसल सरसों है इसको मंडी टैक्स और कृषि कल्याण से मुक्त रखेंगी।
काफ़ी महत्वपूर्ण सुझाव हैं और ये जो सुझाव देने वाले एक एक व्यक्ति है, ये एक एक इंस्टीट्यूशन है, क्योंकि ये खुद संगठनों से ताल्लुक़ रखते हैं, जिसमें कि जो राजस्थान खाद्य पदार्थ व्यापार महासंघ है उसके अलावा अलग अलग जो मंडियां हैं, अलग अलग जो संघ बने हुए हैं, उससे ये ताल्लुक़ रखते हैं और इनके काफ़ी अहम सुझाव हैं। उम्मीद की जानी चाहिए कि सरकार बजट में इस पर ज़रूर अमल करेगी। गिरधर चौधरी के साथ सुदर्शन शेखावत, JAN TV, जयपुर।